विजय उर्फ उस्मान चौधरी का एनकाउंटर कर दिया गया है। ये वही उस्मान चौधरी है जो umesh pal hatyakand में पहला शूटर था, जिसने पहली गोली चलाई थी। ये भी मारा गया है। पहले अरबाज मारा गया था और अब उस्मान चौधरी भी ढेर हो गया है। इस बीच में विजय चौधरी के धर्म परिवर्तन का भी एक एंगल निकल कर आया है। इस पर ADG law and order Prashant Kumar ने कहा, विजय से उस्मान बनने का मामला संज्ञान में है, कोई सामान्य व्यक्ति अपना नाम उस्मान क्यों ही रखेगा। एडीजी ने शूटर विजय के धर्म परिवर्तन से भी इनकार नहीं किया। शूटर विजय उर्फ उस्मान ने ही umesh pal पर पहली गोली चलाई, उसका एनकाउंटर हो गया है, मार गिराया गया है। जब सीसीटीवी फुटेज सामने आया था, सबसे पहले उसी की तस्वीर सामने आई थी और अब वो भी मारा गया है। सर, एक आखिरी सवाल आपसे कि आपने बताया कि माफिया ने इसको बनाया, कि धर्म परिवर्तन भी इसने करवाया, क्योंकि विजय इसका नाम और उस्मान चौधरी ये बन गया, ये सिर्फ इसको एक टाइटल एक तरीके से इस तरह से दिया गया था, इसने धर्म परिवर्तन करवा लिया था।
ये चीजें आई हैं, संज्ञान में आई हैं, उसको हम लोग कर रहे हैं। मैंने आपको बता दिया कि वरना सामान्य आदमी को उस्मान कोई क्यों कहेगा।
हम्म। Prashant Kumar, ADG law and order से कुछ देर पहले उनसे बात हमने की थी तो उन्होंने कहा था कि कोई भी सामान्य व्यक्ति अपना नाम इस तरह से बदलता नहीं है। हमारे साथ हमारे संवाददाता संतोष शर्मा ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। संतोष, बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पर इसको देखा जा रहा है, लेकिन एक नया एंगल धर्म परिवर्तन का सामने आ रहा है, इस एंगल को लेकर क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है?
देखिए, हमारे पास जो जानकारी मिल पा रही है कि Vijay Kumar जो है ये बेसिकली एससी था और इसने कुछ साल पहले ही धर्म परिवर्तन करके अपना नाम उस्मान चौधरी रखा है। ये हमारे पास जो सोर्सेज, जो लोकल के जो पुलिस है अभी जो इस, इसको ट्रेस कर रही थी, इसके बारे में जो अभी तक जानकारी मिल पा रही है। तो इसके बाद लेकिन इस हत्याकांड में, umesh pal hatyakand में सबसे पहली गोली मारने वाला यही शख्स था। इसकी पहचान पुलिस के लिए सबसे बड़ी चुनौती थी। वजह कि जो सीसीटीवी में आ रहे थे, जो पहला जो नाम था वो ateek ahmad का बेटा असद था, तीसरे नंबर का बेटा है ateek ahmad का। दूसरा साबिर है जो कार से उतरता है अतीक के साथ और जो सिपाही को गोली मारता है, बड़ी राइफल लिए हुए है। जो दुकान में कैप लगा करके इंतजार कर रहा था वो मोहम्मद गुलाम है। जो एक जो बमबाजी कर रहा था वो गुड्डू मुस्लिम है। जो गुड्डू मुस्लिम को जो बा-, लाल बाइक से लेकर के आया था वो, अ, उसका नाम, उसका नाम भी आइडेंटिफाई हो चुका था, अर, अरमान नाम है, अरमान नाम का ये व्यक्ति था, लेकिन इसकी आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पा रही थी। पुलिस ने कल जो जिन लोगों के ऊपर ढाई लाख का इनाम घोषित किया, उनके आइडेंटिफिकेशन होने के बाद पुलिस ने इन, इन लोगों का नाम घोषित किया था। लेकिन ये सीसीटीवी में पैदल चला रहा है, इसके हाथ में प-, पॉलीथिन है, पॉलीथिन में बताया जा रहा है कुछ सामान लिए था। ये चूंकि इंतजार कर रहे थे शूटर्स पहले से, और, अ, जो, अ, मोहम्मद गुलाम था वो दुकान के अंदर इंतजार कर रहा था। जैसे ही इसकी गाड़ी umesh pal की पहुंचती है तो ये दूर था, लेकिन इतनी तेजी से चलता कि umesh pal के ऊपर जो पहली गोली चली वो इसी व्यक्ति ने चलाई थी। उस्मान चौधरी ने सबसे नजदीक पहुंच करके गोली चलाई थी। जो गोली के निशान पुलिस की, अ, पुलिस को, अ, umesh pal की कार पर मिले हैं।
जी संतोष, नजर आप बनाए रखें।